Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. आज के इस संडे टॉक के वीडियो में मैं आप सभी को बहुत ही इंपॉर्टेंट और ख़ास इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है और मैट्रिक एग्ज़ाम से रिलेटेड है। और वो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि आप सभी मैट्रिक एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट्स का Sent up test का एग्ज़ाम डेट निकल चुका है। वो 15 नवंबर को होने वाला है Sent up test, जिसको आप अर्धवार्षिक परीक्षा भी बोलते हैं, half yearly test जो छः महीना पर होता है, वो एग्ज़ाम डेट निकल चुका है पंद्रह नवंबर को। अब गवर्नमेंट पंद्रह नवंबर को ये डेट निकाली, अब इससे आगे पीछे हो भी सकता है तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्ज़ाम तो होगा ही होगा। एनीवे एग्ज़ाम डेट में चेंजिंग होता भी है तो उसे कोई दिक्कत नहीं है, एग्ज़ाम तो होगा ही होगा। और इस एग्ज़ाम को देने के लिए कुछ स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं क्योंकि उनके लिए इंपॉर्टेंट होता है वो एग्ज़ाम। और कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो इस एग्ज़ाम के प्रति निष्क्रिय होते हैं, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं समझते इसको और उनको लगता है कि पैसा देकर कंप्रोमाइज़ कर दिया जाएगा कि या फिर मेरे जगह पर किसी और को एग्ज़ाम दिलवा दिया जाएगा, ऐसे कर कर इसको टाल देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूँ कि इसको ना ही आप लोगों को इग्नोर करना है, ना ही पैसे देकर कंप्रोमाइज़ करना है। और मैं तो कहूँगी आप लोग इस एग्ज़ाम को इतना इंपॉर्टेंट समझ कर और ईमानदारी के साथ दे कि जैसे लगे कि आप एनुअल एग्जामिनेशन में बैठकर एग्जाम दे रहे हैं, बिल्कुल उसी तरह आप लोगों को इस एग्जाम को देना है पूरे सच्चाई और ईमानदारी के साथ। चाहे उस स्कूल में कितना भी फ्लेक्सिबिलिटी क्यों ना हो, कितना भी चीट क्यों ना हो रहा हो, आप लोगों को चीट नहीं करना है। अपने दिल पर हाथ रखकर पूरे ईमानदारी के साथ पेपर को लिखना है और अपने स्कोर का पता करना है। इससे आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहला फ़ायदा ये टेस्ट अप, Sent up test देने का सबसे पहला फ़ायदा ये है कि सरकार ने जो नई नीति निकाली है, जो एनुअल एग्ज़ाम में एग्ज़ाम पेपर आ रहा है, बिल्कुल उसी तरह आप लोगों को Sent up test में उसी तरह का पेपर आ रहा है। तो ये सबसे पहला फ़ायदा है कि जो आप लोगों को एनुअल एग्ज़ाम में एग्ज़ाम पेपर देखने को मिलेगा, बिल्कुल उसी तरह आप Sent up test में एग्ज़ाम पेपर देख सकें। और दूसरा फ़ायदा ये है कि जब आप लोग Sent up test देने जाएंगे तो वहाँ के टीचर आप लोगों को ट्रेनिंग दे देंगे कि किधर किस तरह नाम भरा जाता है, registration, roll number, roll code, copy number किधर किधर भरा जाता है, कैसे लिखा जाता है, ये सारी ट्रेनिंग आप लोगों को वो देंगे और आप लोगों को परिपक्व बना देंगे, ताकि अगर आप लोग सेंटर पर जा जाकर एग्जाम दे एनुअल एग्जामिनेशन तो वहाँ पर कोई दिक्कत ना आए। क्योंकि मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखी हूँ कि Sent up test सॉरी सेंटर पर चले जाते हैं एग्ज़ाम देने के लिए एनुअल एग्जामिनेशन, और वहाँ पर उनको मालूम ही नहीं होता कि कहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है, कहाँ कॉपी नंबर, कहाँ रोल कोड, कहाँ रोल नंबर, कुछ भी नहीं मालूम होता है। और इसी में उन लोगों का पंद्रह बीस मिनट निकल जाता है ढूंढ बताने में ही और पूछने में ही। ठीक है, तो इस तरह आप लोगों को जाएंगे तो ये दूसरी फ़ायदा होगा। तीसरा फ़ायदा ये होगा कि अगर आप लोग ईमानदारी और दिल पर हाथ रखकर एग्ज़ाम देते हैं तो आप लोग अपने स्कोर का खुद से पता लगा सकते हैं। स्कूल रिजल्ट दिखाए या फिर ना दिखाए, आप लोग उसको छोड़िए, आप ऐसे एग्ज़ाम दीजिए, इतना ईमानदारी के साथ दीजिए कि आप अपने रिजल्ट का खुद से पता लगा लें कि हाँ मैं इतना लिखा हूँ, इसके हिसाब से मुझे इतना मार्क्स मिलना चाहिए, और उस से आप लोगों को एक तरीके से मोटिवेशन मिले कि मुझे अब आगे दो तीन महीना जो मिल रहा है उसमें कैसे हम लोगों को प्रिपरेशन करना है। और इस एग्ज़ाम को देने के बाद अगर आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि मैं बहुत ही कम लिखा हूँ या फिर मेरा उसके हिसाब से मार्क्स जो है वो बहुत ही कम आएगा, तो आप लोग समझ जाइए कि आप लोगों का ये जो छः महीना का तैयारी था, जो आप लोग प्रिपरेशन किए थे, वो बहुत ही बुरा था, बहुत ही घटिया था। और उसके हिसाब से आप लोग ये जो दो तीन महीना का टाइम मिल रहा है उसमें इतना मेहनत कर दीजिए, वो छः महीने को मिलाकर पूरा ये दो तीन महीने में कंप्रोमाइज़ कर दीजिए, पूरा दिन दुनी रात चौकीनी लगाकर अपना पढ़ाई में मेहनत कीजिए और इतना मेहनत कर दीजिए कि जब आप लोग एनुअल एग्जाम में जाएँ तो अपने स्टेट टॉप लाएँ। और जो स्टूडेंट्स को लग रहा है कि मैं बहुत अच्छे तरीके से लिख कर आया हूँ और उसके हिसाब से मुझे बहुत ही अच्छा मार्क्स मिलेगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, खुश होइए, लेकिन इतना मत खुश हो जाइए कि आप दो तीन महीने की जो समय मिल रहा है तैयारी करने का उसकी तैयारी ही छोड़ दें। आप लोगों को इतना तैयारी करना है कि रिजल्ट झक मार कर आए और आपको टॉप बेस्ट होने से कोई नहीं रोक सके। तो अंत में मैं आप सभी को यही बोलना चाहती हूँ कि जाइए आप लोग Sent up test दीजिए, आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। और हाँ, प्रिपरेशन की बात करूं तो कैसे प्रिपरेशन करना है, कैसे तैयारी करना है मैट्रिक का, मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूं how to prepare matric examination. इसी चैनल के प्लेलिस्ट में संडे टॉक के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, तो आप लोग उस संडे टॉक के प्लेलिस्ट में आप लोग जाकर देख सकते हैं। मैं ऑलरेडी सब कुछ बता चुकी हूँ कि कैसे मैट्रिक की प्रिपरेशन करनी है। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।